हमीरपुर जिला के बाड़ी-फरनोल क्षेत्र में 14 कश्मीरी मजदूर लॉकडाउन के चलते फंस गए हैं। ये मजदूर खैर के कटान के लिए यहां आए थे, लेकिन 21 मार्च से काम बंद होने के कारण तंगहाली में हैं। ये सभी मजदूर घर जाना चाह रहे हैं, लेकिन वर्तमान हालातों में इन्हें बाहर भी नहीं भेजा जा सकता। इनमें से एक मजदूर यासीन ने बताया कि ठेकेदार उनके बकाया पैसे का हिसाब किताब भी नहीं कर रहा है, जिससे उन्हें आर्थिक तंगी महसूस हो रही है। मजदूरों ने प्रशासन से मदद की गुहार लगाई है। इस बारे ठेकेदार ने बताया कि काम बंद पड़ा है, लेकिन मजदूरों को दस हजार रुपये व राशन दे दिया गया है। इस सारे मामले की सूचना एसपी हमीरपुर अरिजीत सेन ठाकुर तथा उपायुक्त हरिकेश मीणा को दे दी गई है। उपायुक्त हरिकेश मीणा के अनुसार सारे मामले की छानबीन की जा रही है। पीआईटीवी के लिए हमीरपुर से ब्यूरो रिपोर्ट।